इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं income tax on the IPO listing gain और लॉसेस। जी हाँ, अभी देखो भाई आईपीओ का सीजन चल रहा है, काफ़ी सारे आईपीओ आए हैं, मोस्टली सभी ने लिस्टिंग गेन कमाया है। तो चाहे आप रिटेल कैटेगरी में इन्वेस्ट करते हो, एचएनआई कैटेगरी के अंदर आईपीओ के ऊपर प्रॉफिट्स बुक करते हो, तो उसके ऊपर इनकम टैक्स कैसे लगता है। प्लस रिसेंटली बजट 2024 के अंदर चेंजेस आ चुके हैं, जिससे टैक्स रेट भी चेंज हो चुका है, एग्जम्पशन लिमिट भी चेंज हो चुकी है और गवर्नमेंट ने इसके ऊपर रिबेट भी हटा दी है। प्लस कितना आपको टैक्स यहाँ पे पे करना है, कब पे करना पड़ता है, उसकी कैलकुलेशंस कैसे होती है, तो ये सबको समझाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप किसी टैक्स एक्सपर्ट के थ्रू यहाँ पे कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं अपने टैक्सेस के ऊपर या टैक्स फाइलिंग कराना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आईपीओ के लिस्टिंग गेन आखिर क्या होते हैं। तो देखिए, जब भी कोई कंपनी जो है पब्लिक मार्केट से यहाँ पे फंड रेज करती है तो अपना आईपीओ लेकर के आती है। तो जब भी कंपनी का जो शेयर प्राइस होता है वो एनएसई बीएसई के ऊपर इशू प्राइस के ऊपर यहाँ पे लिस्टेड होता है और कोई भी इन्वेस्टर यहाँ पे जो है अपना शेयर बेच करके प्रॉफिट बुक करता है, तो ये अल्टीमेटली आपका एक लिस्टिंग गेन कहलाता है। अब इसकी जो कैलकुलेशंस होती है वो एक हर एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर होती है, यानी अभी अगर मैं राइट now बात करूं तो आपको अप्रैल 2024 से लेकर मार्च 2025 की यहाँ पे पूरे 12 महीनों की आपको कैलकुलेशन करनी होगी। अब बात करते हैं कि इसके ऊपर टैक्सेस कैसे लगते हैं। तो देखो, इसको सिंपली आप दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड कर सकते हो, क्योंकि आईपीओ के जो शेयर्स होते हैं वो इक्विटी डिलीवरी के अंदर यहाँ पे कंसिडर किए जाते हैं। अब यहाँ पे पीरियड के ऊपर डिपेंड करता है। एक होता है आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। अगर मान लो आपने आईपीओ के अंदर पार्टिसिपेट किया, ठीक है, आपको शेयर का अलॉटमेंट भी हो गया बाय चांस, उसके बाद में जैसे ही लिस्टिंग होती है यहाँ पे कंपनी की, आप सीधा अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आपका होल्डिंग पीरियड जो है लेस देन वन ईयर होता है तो ये शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के अंदर काउंट होता है। पहले इसके अंदर जो टैक्स रेट हुआ करती थी पंद्रह परसेंट का टैक्स रेट था तेईस जुलाई 2024 तक। उसके बाद में गवर्नमेंट ने क्या किया, बजट लेकर के आया और उसके अंदर टैक्स रेट इंक्रीज कर दिया बीस परसेंट। यानी इस साल जो आपको कैलकुलेशन यहाँ पे दो टाइप से करनी पड़ेगी कि तेईस जुलाई के पहले जितने भी आईपीओस में आपने short term capital gain profit book कर रखा था उस पर सीधा पंद्रह परसेंट का टैक्स रेट है, और उसके बाद वाले पीरियड के अंदर जितना भी आप प्रॉफिट बुक करोगे अपने आईपीओ के ऊपर उस पर सीधा बीस परसेंट का टैक्स रेट लगेगा। अब देखिए, हर कोई इन्वेस्टर यहाँ पे जो है लिस्टिंग वाले दिन या एक साल से पहले यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक नहीं करता है। तो उस केस में अगर आप आईपीओ के शेयर्स को होल्ड करते हैं लॉन्ग टर्म विजन के साथ में, लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए, तो अगर एक साल से ज़्यादा अगर आप होल्ड करते हैं तो ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के अंदर काउंट होता है। तो इसके अंदर भी जो टैक्स रेट है, अगर मैं अप्रैल चौबीस से ट्वेंटी थर्ड जुलाई की बात करूं तो आपको एक लाख रुपए का एग्जम्पशन मिलता था और टेन परसेंट का टैक्स रेट लगता था, लेकिन अब से ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का टैक्स रेट लगेगा और एग्जम्पशन भी बढ़ा के एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये कर दी गई है।
यानी अगर मैं मोटा मोटा बात करूं तो आप मान लो इस साल वाले कोई भी आईपीओ के शेयर को एक साल से ज़्यादा होल्ड करते हो और नेक्स्ट ईयर 2025 के अंदर अगर आप बेचने का प्लान करते हो या प्रॉफिट बुक करते हो तो आप एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये की टोटल यहाँ पे आप एग्जेम्पशन क्लेम कर सकते हो, जिसमें आपका ये आईपीओ का शेयर्स भी आ गया, म्यूचुअल फंड का भी प्रॉफिट आ गया, लॉन्ग टर्म सब कुछ मिला के एक लाख पच्चीस हज़ार की एग्जेम्पशन मिलती है। और उसके ऊपर जितना भी आपको प्रॉफिट हुआ है उसके ऊपर सीधा 12.5% आपको टैक्स रेट देना पड़ेगा। अब इसके साथ में यहाँ पे एक और अपडेट ये है कि यहाँ पे 87 ए के अंदर एक टैक्स रिबेट मिला करती थी। गवर्नमेंट क्या करती थी, न्यू टैक्स रिजीम के अंदर 7 लाख रुपए तक की इनकम पे कोई भी टैक्स नहीं लगता था, क्योंकि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट जो है 3 लाख रुपए हुआ करती है। 3 लाख के ऊपर यहाँ पे टैक्स ज़रूर लगता है, लेकिन गवर्नमेंट क्या करती है कि 7 लाख तक मान लो अगर 20,000 रुपये का टैक्स है तो 20,000 रुपये की आपको सब्सिडी प्रोवाइड करनी कर देती थी, यानी कि आपको अपनी जेब से कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ता था। लेकिन 5 जुलाई से अगेन गवर्नमेंट ने यहाँ पे चेंजेस लेकर के आए। अब से क्या कर दिया है कि अगर मान लो अगर आपकी 4 लाख रुपए की इनकम है और 1 लाख रुपए की इनकम आपकी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स है, तो वैसे तो अगर आप देखोगे तो टोटल इनकम आपकी 4 लाख है, टैक्स नहीं लगना चाहिए। और पहले government short term capital gain के ऊपर भी जो टैक्स लगता था उस पर भी रिबेट प्रोवाइड करती थी इसी कंडीशंस के अंदर, बट अब ये यहाँ पे रिबेट हटा दी गई है। यानी अगर आपकी 4 लाख रुपए की इनकम है, 3 लाख पे भाई कोई टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन 1 लाख रुपए जो आपने शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन से कमाया है भाई 20% का टैक्सेस आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा, भले आपकी टोटल इनकम 7 लाख रुपए के नीचे क्यों ना हो। अब बात करते हैं, जरूरी ये तो नहीं कि आईपीओ के ऊपर आप प्रॉफिट ही कमाओ, अगर लॉस यहाँ पे अगर आप बुक करते हो तो ये आपका कैपिटल लॉस काउंट होता है। शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस की बात करूं, एक साल के पहले अगर आपने बेच दिया और लॉस बुक कर दिया तो कोई टैक्सेस तो नहीं है। अच्छी बात यह है कि अगर आप टाइम पे आईटीआर फाइल करते हो ड्यू डेट से पहले तो इसको आप यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो 8 साल तक के लिए, प्लस उस ईयर के जितने भी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उसके साथ में आप सेट ऑफ भी कर सकते हो। बाकी लॉन्ग टर्म जो कैपिटल लॉस होता है उस पर भी टैक्स नहीं लगता, वो भी 8 साल तक कैरी फॉरवर्ड हो सकता है आईटीआर के थ्रू, लेकिन वो केवल जो सेट ऑफ होगा वो केवल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के थ्रू ही होगा, उसके अंदर आप शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन को सेट ऑफ नहीं कर पाओगे। तो भाई अब आपको यहाँ पे प्रॉपर रूल समझ में आ गया होगा कि आईपीओ की लिस्टिंग गेन के ऊपर कैसे आपको यहाँ पे टैक्स की कैलकुलेशन करनी पड़ती है। प्लस जैसे यहाँ पे जुलाई का टाइम आता है आपको यहाँ पे ये सारी कैलकुलेशन जो है आपके वैसे डीमेट अकाउंट के अंदर भी देखने को मिल जाती है, तो वहां से भी आप अपना प्रॉपर स्टेटमेंट वगैरह डाउनलोड करके आराम से आईटीआर फाइल करके अपना टैक्सेस वगैरह यहाँ पे गवर्नमेंट को पे कर सकते हो। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very.